Hey everyone, my name is Deepshikha Goswami. Welcome back to my YouTube channel. Sure Shot Series 8.0 का ये नेक्स्ट पार्ट है, सेकंड पार्ट है। अब मेक श्योर कीजिएगा कि जितनी भी पुरानी sure shot series है वो सारी आपने देख ली हैं। सबके लिंक्स मैंने आपको शेयर कर दिए हैं टेलीग्राम ग्रुप पर। अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो मेक श्योर कीजिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस पर्टिकुलर सेशन के पिंड कमेंट में मिल जाएगा, ठीक है। तो उस जगह जाकर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लोगे, सारे लिंक्स सारे sure shot series के मिल जाएंगे। प्लस इस सीरीज का जो फर्स्ट पार्ट है वो भी देख लेना। नाउ यहाँ पर आपके सामने आपको टाई प्लाज्मिड दिखाई दे रहा है। टाई प्लाज्मिड के साथ साथ आपको विर रीजन दिखाई दे रहा है, मतलब जहाँ पर कि जो वायरुलेंस जीन्स है वो प्रेजेंट होते हैं। और इस टाई प्लाज्मिड के अंदर आपको दिखाई दे रहा है एक रेप्लिकेशन ओरिजिन एंड इनकम्पैटिबिलिटी वाला रीजन। देन आपके पास यहाँ, यहाँ पर है मैनिटाइल opine catabolism, octopine catabolism, conjugal plasmid transfer between bacteria, tra region, ठीक है। और उसके बाद आता है हमारा T D N A region. T D N A region में शुरुआत होती है लेफ्ट बॉर्डर रिपीट से, एंड होता है ये राइट बॉर्डर रिपीट पे। बीच में ऑक्सिन के, साइटोकाइनिन के और ओपाइन तीनों के सिंथेसिस के, याद रखिएगा सिंथेसिस, इससे बहुत बार कंफ्यूज कर चुका है आपको CSIR भी और बाकी के एग्जाम्स भी कि यहाँ पर सिंथेसिस के जीन्स होते हैं, मतलब एनाबॉलिज्म की जीन्स यहाँ पर मिलेंगे, कैटाबॉलिज्म की जीन्स आपको यहाँ पर मिल रहे होंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट जितने भी वायरुलेंस रीजन्स के मतलब जीन्स हैं, जितने भी वायरुलेंस जीन्स हैं या फिर आपके विर जीन्स हैं, वो सारे के सारे आपको यहाँ मिल रहे हैं, एक ओपेरॉन फॉर्मेट में ये मिल रहे होते हैं। सबसे पहले आपका विर जी जो है वो एक्टिवेट होता है और उसके बाद में ये एक्टिवेट होकर बाकी की सारी प्रोटीन्स को एक्टिवेट करता है। सबके फंक्शंस यहाँ पर स्पेसिफिकली आपको लिखकर मेंशन कर दिए गए हैं, जैसे कि डी जो हो गया बॉर्डर एंडोन्यूक्लियस हो गया, ए सबसे पहले एक्टिवेट होता है, ये वुंड सिग्नल को रिसेप्ट रिसीव करता है, उसके बाद ये खुद का फॉस्फोरिलेशन करवाता है, जी का फॉस्फोरिलेशन करवाता है, फिर वो एक्टिवेट होकर बाकी सारे विर जीन्स को एक्टिवेट करता है। तो इस तरीके से ये पूरा सिस्टम काम करता है। नाउ क्वेश्चन क्या आया है हमारे सामने, which of the following gene is not a constituent of T D N A in Agrobacterium tumefaciens, ठीक है। तो टी डी एन ए का कॉन्स्टिट्यूएंट कौन नहीं है ये पूछ रहे हैं। नाउ ऑक्टोपाइन जैसे कि मैंने बताया सिंथेसिस करवाने वाली जीन्स वहीं पे मिलेंगे हमको, ठीक है। इसके अलावा आईपीटी, नाउ आईपीटी आपको डायरेक्टली नहीं पता होगा, वहां पे नहीं देखा हमने, बट अगर आप साइटोकाइन का बायोसिंथेटिक पाथवे जानते हैं तो यहाँ पर आइसोपेंटेनाइल ट्रांसफेरेज ये जीन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये प्रोटीन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। उसके बाद indole acetamide hydrolase, indole acetamide मतलब आ जाएगा आपका ऑक्सिन से रिलेटेड जीन, ठीक है, ये प्रोटीन। तो ये सारे के सारे बायोसिंथेटिक पाथवे के पार्ट्स जो है वो यहाँ पर प्रेजेंट है, मतलब कि आपका जो टी डीएनए रीजन है, ट्रांसफर डीएनए रीजन, वहाँ प्रेजेंट है। लेकिन विर जीन जी जो है, मतलब विर जीन जी जो है आपका, ये आपका आउटसाइड द टी प्लाज्मिड मिलता है, इसलिए ये हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। नाउ यहाँ पर आपको एक बायोसिंथेटिक पाथवे दिखाया गया है, बेसिकली किसका, जिब्रेलिक एसिड का। नाउ जिब्रेलिक एसिड के जब हम पाथवे के बारे में बात करते हैं, हमारे सामने तीन चार चीजें होती हैं। सबसे पहली चीज एक होता है जी ए ट्वेंटी ऑक्सीडेज, जो कि आपका जो बायोसिंथेटिक पाथवे है जिब्रेलिक एसिड का, उसमें थोड़ा अपर लेवल पे काम करता है। मान लीजिए बहुत सारे लेवल्स हैं यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से एरो से आपको लेवल्स दिखा रही हूँ, इसमें शुरुआत में कहीं यहाँ पर काम कर रहा होगा जी ए ट्वेंटी ऑक्सीडेज, और ऑब्वियस सी बात है कि ये एक इंपॉर्टेंट एंजाइम हो जाता है जिब्रेलिक एसिड के बायोसिंथेटिक पाथवे में। नाउ जब हम इसमें डाउन स्ट्रीम चलेंगे तो हमारे पास यहाँ पर दो एंजाइम्स हमको मिलते हैं। एक तरफ हमको मिलता है जी ए थ्री ऑक्सीडेज और एक तरफ हमको मिलता है जी ए टू ऑक्सीडेज। नाउ ये जो जी ए टू ऑक्सीडेज है ये basically inactive, inactive form of gibberellic acid का फॉर्मेशन करवाता है और जो जी ए थ्री ऑक्सीडेज है ये आपके active form of gibberellic acid का फॉर्मेशन करवाता है। इसके अलावा आपको क्या याद रखना है कि जिब्रेलिक एसिड आप सबको पता है इसकी जो डिस्कवरी हुई थी वो इस बात से हुई थी कि प्लांट बहुत ही ज़्यादा हाइट उनकी ज़्यादा थी, ठीक है। तो लॉन्ग प्लांट्स आपको देखने मिलते हैं, यहाँ पर आपको ड्वार्फ प्लांट्स देखने नहीं मिलते अगर जिब्रेलिक एसिड एक्टिव है तो। नाउ यहाँ पर हमारे पास एक म्यूटेशन कंडीशन आती है which is known as S D one. अब इस कंडीशन में ये जो जी ए ट्वेंटी ऑक्सीडेज एंजाइम है ये काम नहीं कर पाता है या फिर इसकी डेफिशिएंसी होती है। अब आप खुद सोच के देखो कि बायोसिंथेटिक पाथवे में काम करने वाले एंजाइम में अगर कुछ डिफेक्ट है, वो बन नहीं पा रहा या काम नहीं कर पा रहा, तो डेफिनेटली डाउनस्ट्रीम पाथवे भी अफेक्ट होगा और जिब्रेलिक एसिड का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा। और अगर जिब्रेलिक एसिड का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा तो हमको प्लांट की जो हाइट है वो डेफिनेटली ज़्यादा देखने के लिए नहीं मिल पाएगी। हाइट जो है वो कैसी होगी, कम होगी। तो इसी से आपको याद रखना है, आर एच टी पे भी क्वेश्चन आ चुका है, आर एच टी क्या होता है एग्जैक्टली, ठीक है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएँगे। What do we mean by R H T. अगर आप लोगों ने जिब्रेलिक एसिड पढ़ा है तो, और अगर नहीं पढ़ा है तो मुझे ये कमेंट सेक्शन में बताओ कि मैम नहीं आता है, please make a video on this, I will make a video on this as well, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, The defect in a major semi-dwarfing gene of rice SD1 leads to cultivar with short, thick culms and improved lodging resistance. ये जो जीन है रिलेटेड, रिलेटेड है to which of the following phyto hormones. आप सबको पता है एस डी वन। अगर एस डी वन नहीं पता तो आपको पता है कि भाई यहाँ पर सेमी ड्वार्फिंग के बारे में बात हो रही है, मतलब कि हाइट से रिलेटेड कुछ तो चल रहा है, और हाइट से सबसे ज्यादा लेना देना जिस फाइटो हार्मोन का है वो है जिब्रेलिक एसिड या फिर जिब्रेलिन, ठीक है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट आता है ग्लाइकोलिसिस से और फर्मेंटेशन से रिलेटेड। ग्लाइकोलिसिस का जब प्रोसेस होता है तो ये आपको पता है कि यहाँ पर एडीपी से दो एटीपी तो बनते ही हैं, इसके अलावा यहाँ पर जो एन ए डी प्लस है उसका रिडक्शन होता है और वो N A D H plus H plus में कन्वर्ट हो जाता है। नाउ यहाँ पर जो एन ए डी एच है, मतलब जो एन ए डी प्लस है जिसका यूटिलाइजेशन हुआ है, वो वापस से रीजनरेट होता है। देखो इस प्रोसेस में तो ये यूटिलाइज हुआ, ठीक है। अब जब पायरुवेट लैक्टेट में कन्वर्ट होगा, मतलब फर्मेंटेशन का जो प्रोसेस होता है वहाँ पर वापस से इससे ये एन ए डी एच का फॉर्मेशन होता है, जिसको कि हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं regeneration, regeneration of N A D plus, ठीक है। तो यहाँ पर एन ए डी प्लस का क्या हो जाता है बेटा, रीजनरेशन हो जाता है, जो कि काफी ज्यादा जरूरी है अगर हम बात करें, क्योंकि एन ए डी प्लस बनता रहेगा तो ग्लाइकोलाइसिस को ये मिलता रहेगा और ये आगे काम अपना करता रहेगा, तो दोनों को ही चलने के लिए चीजें यहाँ पर जरूरी होती है, ठीक है। अब क्वेश्चन देख लीजिए, in the production of alcohol by fermentation in the absence of oxygen यीस्ट कन्वर्ट कर देता है ग्लूकोज को पायरुवेट में और पायरुवेट को इथेनॉल में। यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे ग्लूकोज पायरुवेट में कन्वर्ट हुआ है, पायरुवेट लैक्टेट में। हालांकि डिफरेंट टाइप का फर्मेंटेशन है पर प्रोसेस सेम ही है, ठीक है। Fermentation promotes glycolysis by, fermentation glycolysis को कैसे प्रमोट करता है? डेफिनेटली कैसे प्रमोट करेगा, क्योंकि ये एन ए डी प्लस का जनरेशन करवा दे रहा है या फिर रीजनरेशन करवा दे रहा है फॉर ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है। तो ऑप्शन फोर हो गया करेक्ट आंसर। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको पी बॉडीज दिखाई हुई हैं। पी बॉडीज बेसिकली क्या होती हैं? साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर्स होते हैं। आपसे क्वेश्चन मतलब अलग अलग तरीके से पूछा जा चुका है प्रीवियसली। न्यूक्लियस में कौन सी बॉडीज नहीं मिलती, उसमें एक ऑप्शन आपके पास आता है पी बॉडीज, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। साइटोप्लाज्म में कौन मिलती है या इनका क्या फंक्शन है, तो यहाँ पर भी आ जाएंगी पी बॉडीज। पी बॉडीज का फुल फॉर्म होता है प्रोसेसिंग बॉडीज। क्या फुल फॉर्म होता है बेटा? प्रोसेसिंग बॉडीज, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो पी बॉडीज होती हैं ये साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर है, मतलब साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट रहती हैं। इनके अंदर प्रोटीन्स होते हैं जो कि एमआरएनए के डी कैपिंग में इन्वॉल्व है। एमआरएनए का कैपिंग का प्रोसेस आप सब जानते हो, न्यूक्लियस के अंदर होता है, एमआरएनए पे कैप अटैच होना, मिथाइल ग्वानोसिन वाली, है ना, उसके अलावा टेलिंग वगैरह होना। लेकिन यहाँ पर एमआरएनए का जो डी कैपिंग का प्रोसेस है, मतलब उसके कैप को रिमूव करना, ठीक है, जैसे आप सब जानते हो ये कैप बनी है ना, इसको रिमूव करने का जो काम है ये आपका करवाएगा कौन? पी बॉडी, उसमें इन्वॉल्व हो। उसके साथ ही साथ five prime to three prime degradation भी ये इसका करवा देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से ये काम होता है, ठीक है। नाउ पी बॉडीज जो है वो फंक्शनली स्ट्रेस ग्रैन्यूल्स से एसोसिएटेड होती हैं, साइटोप्लाज्मिक फोसाई से, जो कि ट्रांजिएंटली बनता है in response to variety of damaging agents या फिर स्ट्रेस कंडीशंस। तो स्ट्रेस कंडीशंस में मेनली यहाँ पर आपको ये चीज़ें दिखाई देती हैं। ओके, नाउ क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि P bodies are discrete cytoplasmic collections of RNA and proteins जो कि किस में इन्वॉल्व है। तो डेफिनेटली ये डी एडेनाइलेशन, डी कैपिंग और एमआरएनए के डिग्रेडेशन में इन्वॉल्व होती हैं। तो ना सिर्फ फाइव प्राइम से बल्कि थ्री प्राइम से भी ये चीज़ों को हटा रहा है। फाइव प्राइम से एक कैप को रिमूव कर रहा है, थ्री प्राइम से ये टेल को रिमूव कर रहा है, जो हमारा पॉली ए टेल स्ट्रक्चर होता है उसको रिमूव कर रहा है, एंड इन दोनों को हटाने के बाद में आरएनए का ये डिग्रेडेशन भी करवा रहा है, ठीक है जी। तो this is all for this session. Make sure कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, बिकॉज आपको डेली बेसिस पर यहाँ पर वीडियोस मिल रही हैं, डेली बेसिस पर आपके सामने यहाँ पर वीडियोस आ रही हैं, प्लस बहुत सारा इंफॉर्मेटिव कंटेंट जो आपके एग्जामिनेशंस अपकमिंग सब के लिए ज़रूरी है, चाहे वो बार्क हो, डीबीटी हो, CSIR हो, सब में काम आने वाला है। तो मेक श्योर आपने इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लिया है, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए एंड मेक श्योर वीडियो को लाइक कीजिए। मेहनत आपके लिए की जा रही है तो उसके उसका थोड़ा सा आपको भी वो होना चाहिए, ठीक है, एक थैंकफुलनेस थोड़ा बहुत, ठीक है, तो वो आप दिखा सकते हो सब्सक्राइब बटन को हिट करके और लाइक बटन को हिट करके। इसके अलावा थैंक सेकंड चीज़ आ जाती है यहाँ पर कि मेक श्योर कि आपने टेलीग्राम को ज्वाइन कर लिया, because I will be sharing the PDFs of these sessions on the Telegram, plus जो हमारे शॉर्ट शॉर्ट बाकी की सीरीज है उनके लिंक्स और बहुत कुछ बहुत अमेजिंग आने वाला है आपके लिए। तो मेक श्योर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लिया। Thank you so much for watching, take care, bye.